प्रश्णों को देखेंगे जो आपके परिक्षा के लिहाद से बहुत महत्पूर्ण साबित हो सकते हैं तो चलिए शुरुवात करते हैं कौन से दार्शनिक अपने कार एक क्रिटिक आफ प्योर रीजन के लिए जाने जाते हैं इम्यनुवल कॉन्ट की ग्रिटिक आफ प्योर रिजन मानवीय समझ और ज्ञान की सीमाओं और दायरे को संबधित करती है कौन सी आर्थिक प्रनाली उतपादन के साधनों पर सामोहिक या सरकारी स्वामित्तों की विशिस्ता रखती है विकल्प A. पुंजीवाद, विकल्प B. समाजवाद, विकल्प C. सामंतवाद या विकल्प D. वनिकवाद उसका सही विकल्प है विकल्प B. समाजवाद समाजवाद सामाजी कल्याण को बढ़ावा देने के लिए उत्पादन के साधनों के सामोहिक या सरकारी स्वामित्व और प्रशासन की वकालत करता है वर्श 1901 में भावतिकी का प्रथम नोबेल पुरुसकार किसे दिया गया था? विकल्प A. Albert Einstein, विकल्प B. Wilhelm Rondgan, विकल्प C. Mary Curie, विकल्प D. Nils Bohar, इसका सही विकल्प है विकल्प B. Wilhelm Rondgan विल्हेम Rondgan को एक्सरे की खोज के लिए भावतिकी में पहला नोबेल पुरुसकार मिला था निमनलिखित में से कौन सा देश अंतरिक्ष में महिला को भेजने वाला पहला देश था? इसका सही उत्तर है विकल्प A. पंचायती राज, विकल्प B. न्याइक सुधार, विकल्प C. मौलिक अधिकार या विकल्प D. सारवजनिक शेत्र में सुधार, जिसका सही उत्तर है विकल्प A. पंचायती राज. इहत्तरवा सम्विधान संसुधन अधनियम 1992 ने पंचाती राज संस्थाओं को सम्विधानिक दर्जा प्रदान किया तथा स्थानिय स्वशासन निकायों को सक्ता का विकेंदरी करण किया निमनलखित में से किसे नहरों के शहर के नाम से जाना जाता है विकल्प A. Venice, विकल्प B. Amsterdam, विकल्प C. Bangkok या विकल्प D. Stockholm इसका सही उतर है विकल्प A. Venice इटली का Venice पूरे शहर में परिवहन मार्गों के रूप में उप्योग की जाने वाली नहरों के जटिल नेटवर्क के कारण नहरों के शहर के रूप में प्रसिद्ध है किस वर्ष ब्रेटन वूट्स सम्मेलन आयोजित किया गया था जिसके कारण IMF और विश्व बैंक का निर्माड हुआ विकल्प A. 1944, विकल्प B. 1945, विकल्प C. 1946 या विकल्प D. 1947 इसका सही जवाब है विकल्प A. 1944 ब्रेटन वूट्स सम्मेलन 1944 में ब्रेटन वूट्स न्यूहेंप शायर में आयोजित किया गया जिसके परिडाम सुरू पंतराष्ट्री मुद्रा कोश और विश्व बैंक की स्थापना है अगला प्रशन है शीतियुद्ध सब्द किसने गढ़ा विकल्प A. Winston Churchill, विकल्प B. George Orwell, विकल्प C. Franklin D. Roosevelt या विकल्प D. Harry S. Truman उसका सही जवाब है विकल्प B. George Orwell शीतियुद्ध शब्द का पहली बार प्रयोग ब्रिटिश लेखत जॉर्ज आर्वेल ने 1945 में निबंध में किया था इस निबंध में उन्होंने द्विति विश्युद्ध के बाद संग्युक्त राज अमेरिका और सोवियत संग के बीच भूर आजनेतिक तनाव का वर्डन किया इसका सही जवाब है विकल्प B. James Watson और Francis Trick रोजा लिंड फ्रेंकलिन के X-ray विवर्तन कारे में महत्पूर्ण योगदान देते हुए वर्ष 1933 में DNA की डबल हैलिक्स सनशना की कोच की निमनलिखित में से कौन सा व्यापार के लिए गैर टेरिफ बाधा का उधारण है विकल्प A. आयात कोटा, विकल्प B. टेरिफ, विकल्प C. सबसीडी या विकल्प D. निर्याद कर उसका सही जवाब है विकल्प A. आयात कोटा गैर टेरिफ बाधाय टेरिफ के अलावा प्रतिबंधात्मक नियम और नीतियां हैं जिनका उप योगदेश अपनी सीमाओं के पार व्यापार की मात्रा को नियंतित करने के लिए करते हैं आयात कोटा किसी विशे स्वस्तु की मात्रा को सिमित करता है जिसे आयात किया जा सकता है इस प्रकार व्यापार को प्रतिबंधित करता है तो आई अंत में नोट करते हैं आज का भ्यास प्रश्ण कौन सी प्राचीन सभिता पहिये के विकास में अपने योगदान देने के लिए जानी जाती है विकल्प A. मिश्रुकी सभिता, विकल्प B. सिंधो घाटी सभिता, विकल्प C. मेसो पुटामिया सभिता या विकल्प D. चीनी सभिता उस प्रश्ण का जवाब कॉमेंट बॉक्स में देना ना भूले, धन्यवाद कर1 कर लिकल्प B. सन्हेंट